प्रिय छात्रों, उत्तर प्रदेश राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मैं Dr. Satish Chandra Jaisal इस विश्वविद्यालय में पत्रकारिता एवं जनसंचार में असिस्टेंट प्रोफेसर हूँ। आज मैं प्रेस विधि पर चर्चा करूंगा आपसे। मेरा व्याख्यान होगा प्रेस विधि का। प्रेस विधि विषय पे विस्तृत चर्चा करने से पहले हम कुछ और अवधारणाओं पर बात कर लेना ठीक समझेंगे, जिससे कि आपको प्रेस विधि के संबंध में एक अच्छी समझ विकसित करने में कोई दिक्कत ना आए या आप अच्छी समझ विकसित कर सकें। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, प्रेस, प्रेस किसे कहते हैं हमें समझना होगा। प्रेस पत्रकारिता का एक संरचनात्मक ढांचा होता है, जहां पे पत्रकारिता पेशे के संपूर्ण कार्य को संपादित किया जाता है। बहुत पहले प्रिंट मीडिया के उद्भव के समय में छापे खाने को हम प्रेस कहते थे, लेकिन आज प्रेस और मीडिया दोनों समान अर्थों में प्रयोग किया जाता है, बोला जाता है और समझा जाता है। पत्रकारिता से जुड़े समस्त गतिविधियां, समस्त कार्य जिस जगह, जिस स्थान पर संपादित किए जाते हैं, जिस संरचनात्मक स्वरूप में संपादित किए जाते हैं, उसे हम प्रेस या मीडिया नाम से पुकारते हैं, जानते हैं। हम सेकेंड टर्म है पत्रकारिता। पत्रकारिता किसे कहते हैं, इसे भी हम थोड़ी सी चर्चा कर, बहुत संक्षिप्त चर्चा कर लेना चाहते हैं। पत्रकारिता समाचारों के संकलन, संपादन, लेखन, प्रस्तुतिकरण, प्रकाशन, प्रसारण, जितने भी ये वर्क हैं, ये सारे वर्क को मिलाकर हम इसे पत्रकारिता कहते हैं। या यूं कह सकते हैं, जब कोई पत्रकार सूचनाओं का संकलन करते हुए जनता के समक्ष, लोगों के समक्ष सत्य और निष्पक्ष रूप से विवरण प्रस्तुत करता है तो उसे पत्रकारिता कहते हैं।
तो पत्रकारिता समय के साथ अपने स्वरूप में बहुत सारे बदलाव हुए। आज़ादी के समय पत्रकारिता के उद्देश्य, उसके मिशन, उसके ऑब्जेक्ट्स अलग रहे। आज के समय में पत्रकारिता का स्वरूप बहुत ही बदल चुका है। जब हम पत्रकारिता पे, प्रेस विधि पे चर्चा करेंगे तो ज़ाहिर सी बात है हम उसके वर्तमान स्वरूप, उसके व्यावसायिक स्वरूप पे अगर के चर्चा नहीं कर पाएँगे तो शायद हमें प्रेस विधि को ठीक से समझने में कठिनाई होगी और हम शायद यह भी समझने में पूरी तरह से सहज नहीं हो पाएँगे कि जो आज प्रेस कानून हमारे भारतीय मीडिया पे लागू होते हैं, वो बदली परिस्थितियों में पर्याप्त हैं या कुछ और उसमें जोड़े जाने की ज़रूरत है। ये सारी चीज़ें तभी हम स्पष्ट कर पाएँगे, आप सब समझ पाएँगे जब हम इसके पत्रकारिता के व्यावसायिक स्वरूप को भी समझ लें। तो आइए अब हम बात करते हैं पत्रकारिता के व्यावसायिक स्वरूप और मानदंडों की। जैसा कि आप सब समझ सकते हैं कि कोई भी जीविका ज़रूरी नहीं कि वो व्यवसाय भी हो, क्योंकि जीविका में जब तक व्यवसाय के उद्देश्य, कैरेक्टर्स और मानदंड समाहित ना हो, तब तक उसे हम व्यवसाय का दर्जा नहीं दे सकते। कोई भी जीविका व्यवसायिक मानदंडों को, विशेषताओं को ग्रहण करके वह व्यवसाय का रूप ग्रहण कर सकती है, लेकिन ज़रूरी नहीं है हर जीविका, जिसे एक तरह से ऐसे समझ रहे हैं कि ऑक्यूपेशन और प्रोफेशन दो अलग-अलग चीज़ है। जैसा आप समझने के लिए आपको ये कहा जा सकता है कि हमारे समाज में भिक्षावृत्ति है। भिक्षावृत्ति किसी की जीविका हो सकती है, लेकिन वो व्यवसाय नहीं हो सकता। ऐसे तमाम जीविका के साधन हैं जिसे हम जीविका तो कह सकते हैं। हम इस संदर्भ में वेश्यावृत्ति एक सामाजिक बुराई है, वो किसी के लिए जीविका हो सकती है, लेकिन उसे हम व्यवसाय नहीं कह सकते। और जब तक किसी भी पेशे का व्यवसायिक स्वरूप स्पष्ट नहीं हो जाता, तब तक उसके लिए कुछ नियमों का निर्माण करना, उसके लिए आचार संहिताओं का निर्माण करना और उसे नियमों कानूनों के परिधि में बांधना, जिससे कि जन कल्याण जनता के कल्याण, सामाजिक सुरक्षा, देश की सुरक्षा आदि को कोई खतरा उत्पन्न न हो, इसलिए ऐसे नियमों कानूनों का निर्माण किया जाता है। और पत्रकारिता के जब हम व्यवसायिक स्वरूप की चर्चा करते हैं तो एक बात ये समझ में आती है कि पत्रकारिता कोई ऐसा पेशा नहीं है, कोई ऐसा कार्य नहीं है जिसको हम किसी कोर्स के माध्यम से उसके सारे कंटेंट पढ़ लिए और हम पत्रकार बन गए। ऐसा ज़रूरी नहीं है। ये किसी एग्ज़ाम का, किसी कोर्स को पास करके पत्रकार बन जाना यह आवश्यक नहीं है। पत्रकारिता के कोर्स को करना, पत्रकारिता के काम को समझना यह ज़्यादा ज़रूरी है। इसमें समझ, इस पेशे के प्रति, इस व्यवसाय के प्रति जितना अच्छी समझ एक इस पेशे से जुड़े लोगों में होनी चाहिए, जितनी अच्छी समझ होगी वो इस पेशे में उतना ही अच्छा कार्य कर सकता है, उतना ही यह देश समाज के लिए हितकर होने का कार्य कर सकता है। अगर कि ऐसी समझ नहीं होगी, पत्रकारिता पेशे से जुड़ा हुआ पत्रकार है, अगर कि उसके पास इन आ, की अच्छी समझ नहीं है, उसकी सामाजिक और वैधानिक स्थिति, उसके कृत्य की सामाजिक और वैधानिक स्थिति के विषय में समझ नहीं है, तो वह निसंदेह अपना कार्य बहुत ही सुचारू रूप से अच्छे ढंग से संपादित नहीं कर सकता। तो आइए हम देखते हैं कि पत्रकारिता किस, किन मानदंडों को पूरा करता है एक व्यवसाय के स्वरूप ग्रहण करने के मामले में। पत्रकारिता कैसे एक व्यवसाय है, किन मानदंडों के आधार पर किसी पेशे को हम व्यवसाय कह सकते हैं, उन मानदंडों की हम चर्चा करेंगे और फिर उसके आगे के बिंदुओं पे फिर हम क्रमशः चर्चा करेंगे। पहला, पत्रकारिता के व्यवसायिक स्वरूप एवं मानदंड की चर्चा करने के दौरान पहला मानदंड होता है वैज्ञानिक ज्ञान एवं क्रमबद्ध सिद्धांतों का। आप जानते होंगे कि पत्रकारिता के जो विद्वान हैं उन्होंने बहुत सारे सिद्धांतों को प्रतिपादित किया है। वो दूसरा विषय है, उस पर दूसरे लेक्चर में उस पर उन सिद्धांतों की चर्चा समीचीन होगा, उचित होगा। लेकिन यहाँ पे सिर्फ हम ये बताना चाहते हैं कि पत्रकारिता जो वैज्ञानिक ज्ञान एवं क्रमबद्ध सिद्धांत के जो मानदंड है इसको पूरा करता है। पत्रकारिता में बहुत सारे विद्वानों द्वारा सिद्धांत और वैज्ञानिक क्रमबद्धता के ज्ञान को जो ये शर्त है, जो मानदंड है, उसे पूरा करता है। दूसरा है विशिष्ट प्रणालियां तथा विधियां प्रविधियां।
पत्रकारिता के लिए मीडिया शोध के जो कार्य किए जाते हैं, उससे जुड़े लोगों द्वारा या स्वतंत्र संस्थाओं द्वारा, वह इस मानदंड को, दूसरे मानदंड को पूरा करते हैं। पत्रकारिता के क्षेत्र में बहुत सारे नित नए वैज्ञानिक प्रविधियों का प्रयोग होता है, नए नए शोध किए जाते हैं, जिससे उसकी वस्तुनिष्ठता बनी रहे, उसकी तथ्यात्मकता बनी रहे। तो देखा जाए तो जो ये व्यवसाय का जो दूसरा मानदंड है, विशिष्ट प्रणालियाँ तथा विधियाँ प्रविधियाँ, इसका भी प्रयोग पत्रकारिता पेशे में किया जाता है। अब हम नेक्स्ट तीसरे मानदंड की बात करेंगे, शिक्षण एवं प्रशिक्षण की प्रविधियाँ। आप सभी लोग जानते हैं, आप खुद इस विश्वविद्यालय के छात्र हैं, पत्रकारिता विषय के विद्यार्थी हैं। तो इस पेशे में पेशेवर तैयार करने के लिए पूरे देश में बहुत सारी ऐसी संस्थाएँ हैं जो पत्रकारिता के पेशेवर को तैयार करने के लिए शिक्षण और प्रशिक्षण का कार्य दे रही हैं। बहुत सारे विश्वविद्यालय हैं, संस्थान हैं, महाविद्यालय हैं जो इस विषय को अपने यहाँ इस विषय में शिक्षण और प्रशिक्षण प्रदान करती हैं। यूजीसी द्वारा बहुत सारे ऐसे पाठ्यक्रम हैं जिसकी मान्यता प्राप्त है, उसी आधार पर विश्वविद्यालय अपने यहाँ एक शिक्षण प्रशिक्षण कार्य संपादित कर रहे हैं, चला रहे हैं। और जैसे हम आप भी इसके एक हिस्सा हैं, शिक्षण प्रशिक्षण के क्रम में ही हम आपसे बात कर रहे हैं, आपको कुछ बताने समझाने की कोशिश कर रहे हैं। तो निसंदेह यह तीसरा मानदंड जो शिक्षण और प्रशिक्षण की प्रविधियों का जो एक मानदंड है, किसी पेशे का जो व्यावसायिक आधार बनता है कि वह ऑक्यूपेशन है या प्रोफेशन है, इस चीज़ को डिसाइड करने के लिए जो एक मानदंड है तीसरा, वह यह पत्रकारिता पेशा निसंदेह इसे पूरा करता है। चौथा है व्यावसायिक संगठन एवं समितियां। आप सारे लोग बहुत सारे संगठनों को जानते होंगे जो पत्रकारिता से जुड़े हुए हैं, जैसे हमारे आ, समाचार समितियां हैं, बहुत सारे पत्रकार संगठन हैं, बहुत सारे मीडिया हाउसेस हैं, उनके अपने संगठन हैं। इन संगठनों के माध्यम से ये जो संरचनात्मक सेटअप है, इसके माध्यम से हम पत्रकारिता इस मानदंड को भी पूरा करता है।
बहुत सारे संगठनों के यहाँ चर्चा करना बहुत उचित नहीं है। बस हम यह स्पष्ट करना चाहते हैं कि पत्रकारिता एक प्रोफेशन के रूप में अपना स्वरूप धारण करता है या नहीं, उन मानदंडों को पूरा करता है कि नहीं, मैं यही बताने के लिए सिर्फ इसी पर अपना डिस्कस फोकस कर रहा हूँ। अब नेक्स्ट है पांचवा, सामुदायिक मान्यता एवं सामाजिक अनुमोदन। आपने देखा है कि बिना सामाजिक मान्यता के कोई भी कार्य व्यवसायिक स्वरूप ग्रहण नहीं कर सकता। जैसे अभी हमने कुछ समय पहले एक उदाहरण दिया है कि भिक्षावृत्ति, भिक्षावृत्ति के कार्य को, इस जीविका को जब तक सामाजिक रूप से स्वीकृति नहीं मिल जाती कि हाँ यह काम स्वतंत्र रूप से किया जा सकता है, तब तक उसे व्यवसायिक स्वरूप वह ग्रहण नहीं कर सकता वह पेशा, और उसे एक व्यवसाय का रूप नहीं दिया जा सकता। तो सामुदायिक मान्यता एवं सामाजिक अनुमोदन पत्रकारिता पेशे को मिला हुआ है। आप आज़ादी के समय से आज तक इसके स्वीकार्यता की, इसके अनुमोदन की शंका ही नहीं है, बल्कि ये देखा जाए तो इस पेशे का सोसाइटी में बहुत तेज़ी से, बहुत तेज़ी से इसका महत्व बढ़ा है, इसकी सहभागिता बढ़ी है। आज के समाज में व्यक्ति के जीवन के हर पहलू से कहीं ना कहीं पत्रकारिता जुड़ा हुआ है। पत्रकारिता हमारे घरों से लेके हमारी सामाजिक, हमारी पारिवारिक लाइफ को भी कहीं ना कहीं प्रभावित किए रखता है। तो इसके अनुमोदन की, इसके मान्यता के संदेह, मान्यता पर संदेह नहीं किया जा सकता। अब हम लास्ट जो मानदंड हैं किसी पेशे के व्यवसायिक स्वरूप को निर्धारित करने वाले, वह है आचार संहिता। आप सुने होंगे प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया, यह पत्रकारों के लिए आचार संहिता का निर्माण करता है, उन दशाओं का निर्माण करता है जिन दशाओं का, जिन नियमों का पालन करके कोई भी पत्रकार अपने कार्य को समाज हित में संपादित कर सके, उसके द्वारा जनहित का कार्य किया जा सके, उसके द्वारा कोई ऐसा कार्य संपादित ना हो जिससे कि सामूहिक हितों को नुकसान पहुंचे, सामाजिक राष्ट्रीय सुरक्षा को नुकसान पहुंचे। इन सब सारी चीज़ों को ध्यान में रख के हमारे सामाजिक स्वास्थ्य अच्छे से निर्मित हो, उसको कोई नुकसान ना पहुंचे, इन सारी चीज़ों के लिए आचार संहिता का निर्माण किया जाता है। और यहीं से किसी भी पेशे को जब अगर के किसी पेशे के लिए आचार संहिता का निर्माण किया जाता है तो यहीं पे यह आवश्यकता का सृजन हो जाता है कि उस पेशे को नियमों कानूनों के परिधि में बांधना आवश्यक है, क्योंकि अगर कि उसे नियमों कानूनों के परिधि में बांध कर उसे रेगुलराइज नहीं किया जाएगा, विनियमित नहीं किया जाएगा, तो हो सकता है वह समाज के लिए हितकर ना रह जाए, समाज के लिए नुकसानदेह हो जाए, हमारे राष्ट्रीय सुरक्षा को खतरा पैदा हो जाए, तमाम सारी स्थितियां पैदा हो सकती हैं जिसको रोकने के लिए हम आचार संहिता का निर्माण करते हैं। और यहीं से प्रेस लॉ, प्रेस कानूनों की आवश्यकता को जन्म मिलता है। निसंदेह प्रेस कानूनों पे हम आगे भी चर्चा करेंगे। उसके पहले कुछ बिंदु अवधारणाएं ऐसी हैं जिसकी चर्चा कर लेनी और आवश्यक होगा। हमारे भारतीय संविधान की प्रकृति पर चर्चा कर लेना आवश्यक होगा। हमारे संविधान में प्रदत्त मौलिक अधिकार, मौलिक कर्तव्य, हमारे संसदीय ढांचे, इन सब की जानकारी हमें पत्रकारिता कानूनों को समझने के पहले कर लेना आवश्यक होगा। जैसा कि आपने यहाँ इन मानदंडों की चर्चा मेरे द्वारा की गई, आप ये समझ पाए होंगे कि कोई भी जीविका इन मानदंडों के आधार पर व्यावसायिक स्वरूप वो ग्रहण कर सकता है। ये विशेषताएं उस पेशे में नहीं हैं तो उसे आप एक व्यवसाय का दर्जा नहीं दे सकते। तो दूसरी तरफ ये कहा जा सकता है कि पत्रकारिता इन सारे शर्तों, इन सारे मानदंडों को पूरी तरह से पूरा करता है, जिसे अब हम कह सकते हैं कि पत्रकारिता एक व्यवसाय है, एक जीविका नहीं है। और जब पत्रकारिता एक व्यवसाय है तो निश्चित तौर से उसे नियमों, कानूनों के परिधि में रह के अपना कार्य करना होगा और इसके लिए प्रेस लॉ एक आवश्यक टूल्स है, एक विधान है, एक प्रावधान है जिसकी चर्चा हम आगे करेंगे। अभी फिलहाल हम उन आधारों की चर्चा कर रहे थे जिन आधारों पे पत्रकारिता को एक व्यवसाय का दर्जा प्राप्त है, या किसी भी जीविका को अगर के प्रोफेशन एक व्यवसाय का दर्जा प्राप्त करना है तो इन विशेषताओं को, इन मानदंडों को ग्रहण करना अति आवश्यक है। इसके स्वरूप, इसके विशेषताओं को ग्रहण किए बगैर कोई भी पेशा अपना व्यावसायिक स्वरूप ग्रहण नहीं कर सकता। उम्मीद करता हूं मैं कि आपको यह लेक्चर समझ में आया होगा, इन सारे चीज़ों को आप अच्छे से समझ पाए होंगे। अगर के मेरे इस एक संक्षिप्त लेक्चर में कोई बातें आपको न समझ में आई हों तो आप विश्वविद्यालय के यूट्यूब चैनल के कमेंट बॉक्स में जाके आप कमेंट्स नोट करा सकते हैं, नोट कर सकते हैं, जिसका जवाब आपको उचित तरीके से मिल जाएगा। इसके बावजूद आप विश्वविद्यालय में मेरे से आप व्यक्तिगत रूप से संपर्क करके भी इस पे चर्चा या अपनी शंकाओं का समाधान कर सकते हैं। इसी के साथ यह लेक्चर हमारा समाप्त होता है। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।